Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए टॉपिक वाइज टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अभी तक अपने 24 टॉपिक है वो कंप्लीट हो चुके हैं। यानी कि 24 टॉपिक के दोस्तों मैंने आपको टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो करवा दिए हैं। आज अपना इसमें 25 नंबर का टॉपिक है जिसका नाम है दोस्तों राजस्थान की भाषा एवं बोलियां, यानी कि राजस्थान की प्रमुख बोलियां एवं भाषा से संबंधित आज मैं आपके लिए टॉप 60 प्रश्न लेके आया हूं जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो दोस्तों, अगर आपने पिछली क्लासें अगर नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा topic wise top important question के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रश्न। इसमें देखिए, निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। एक तरफ बोली है, दूसरी तरफ जिले हैं, यानी कि कौन सी बोली कौन से जिले में बोली नहीं जाती है वो अपने को इसमें बताना है। देखिए, मेवाड़ी जो बोली है ये दोस्तों चित्तौड़ और भीलवाड़ा में बोली जाती है, बिल्कुल सही है। मालवी यहाँ पर बांसवाड़ा दे रखा है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों मालवी, ठीक है, मालवी दे रखा है, ये दोस्तों बांसवाड़ा यहाँ पे गलत दे रखा है, ठीक है। मालवी है ये मध्य प्रदेश क्षेत्र की भाषा है और ये मारवाड़ी और ढूंढानी दोनों का मिश्रण है, ठीक है। मारवाड़ी और ढूंढानी दोनों का मिश्रण है मालवी। तो यहाँ पे दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का ऑप्शन, क्योंकि ये इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। ढूंढानी भाषा है ये जयपुर में बोली जाती है और मेवाती भाषा है ये अलवर में बोली जाती है। मालवी भाषा है ये मध्य प्रदेश के जो टच में जो जिले हैं उन पे उनमें बोली जाती है ये, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, डूंगरपुर में बोले जाने वाली बोली कहलाती है। तो दोस्तों डूंगरपुर में कौन सी बोली बोली जाती है, तो वो है दोस्तों वागड़ी। कौन सी बोली बोली जाती है, वागड़ी। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। डूंगरपुर बांसवाड़ा में वागड़ी बोली बोली जाती है और इसी भाषा के अंदर यानी कि वागड़ी भाषा में दोस्तों संत मावजी की रचनाएं हैं वो लिखी हुई है, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। तीन नंबर प्रश्न है, तोरावाटी है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों तोरावाटी है वो क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों एक ढूंढानी बोली, ठीक है, ढूंढानी बोली है तोरावाटी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, खेराड़ी बोली किस क्षेत्र में प्रचलित है, खेराड़ी बोली कौन से क्षेत्र में प्रचलित है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा टोंक भीलवाड़ा। टोंक भीलवाड़ा यानी कि भीलवाड़ा के शाहपुरा क्षेत्र तथा उसके समीप बूंदी के कुछ क्षेत्रों में यह बोली बोली जाती है खेराड़ी। ठीक है, टोंक में भी ये बोली जाती है और यह मारवाड़ी की उपबोली है जिस पर ढूंढानी, मेवाड़ी तथा हारो हाड़ौती का प्रभाव भी देखने को मिलता है। तो टोंक भीलवाड़ा इसका राइट आंसर, ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। पांच नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से देखिए यहाँ पे निम्नलिखित संतों में से किसने अपने लेखन में मेवाती का प्रयोग नहीं किया? तो किसने अपने लेखन में मेवाती का प्रयोग नहीं किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सुंदरदास जी ने। ठीक है, सुंदरदास जी ने दोस्तों मेवाती का है वो प्रयोग नहीं किया। देखिए चरणदासी संप्रदाय और लालदासी संप्रदाय, ठीक है, ये दोनों संप्रदाय हैं ये दोस्तों मेवाती क्षेत्र से संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सुंदरदास जी, द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, सॉरी स नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सुंदरदास। आगे देखिए, डिंगल और पिंगल क्या है? डिंगल और पिंगल क्या है? तो ये राजस्थानी भाषा की शैलियां हैं, राजस्थानी भाषा की शैलियां हैं डिंगल और पिंगल। यहाँ पे देखिए दोस्तों डिंगल है ये पश्चिमी राजस्थान की भी जो साहित्य की भाषा है और पिंगल है ये पूर्वी राजस्थान की साहित्य की भाषा है। तो इसमें बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान की निम्नलिखित में से कौन सी उसकी उपबोली से सुमेलित है? तो कौन सी उसकी उपबोली से सुमेलित है? यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं आपको सीधा सा बता दूं, मारवाड़ी, मारवाड़ी की जो उपबोली है वो राठी नहीं है। मारवाड़ी की उपबोली है वो दोस्तों शेखावाटी और मेवाड़ी है। शेखावाटी, ठीक है, शेखावाटी और मेवाड़ी ये मारवाड़ी की उपबोली है। यहाँ पे देखिए ढूंढानी, ढूंढानी की नागरचोल दे रखा है, बिल्कुल सही है, नागरचोल है ये ढूंढानी की उपबोली है, बिल्कुल सही है, ठीक है। और कौन कौन सी है? तो देखिए हाड़ौती, चौरासी, खेराड़ी, नागरचोल ये भाषा है, ये हाड़ौती की उपबोलियां हैं। मेवाती यहाँ पे खेराड़ी है वो गलत दे रखा है। देखिए मेवाती भाषा है ये अलवर भरतपुर में बोली जाती है और खेराड़ी है ये भीलवाड़ा के शाहपुरा क्षेत्र और टोंक जिले में और बूंदी जिले में यह बोली जाती है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें देखिए खेराड़ी है वो मारवाड़ी की उपबोली है, यहाँ पे मेवाती गलत दे रखा है। यहाँ पे देखिए मालवी, यहाँ पे राजावाटी गलत दे रखा है, ठीक है, राजावाटी इसमें गलत दे रखा है। तो अपना राइट आंसर इसमें बे नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आठ नंबर प्रश्न है, अहिरवाटी और मेवाती बोलियां किस क्षेत्र में बोली जाती है? अहिरवाटी और मेवाती बोलियां किस क्षेत्र में बोली जाती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उत्तरी पूर्वी राजस्थान में, यानी कि उत्तर पूर्वी राजस्थान इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, मेवाती बोली राजस्थान के किन क्षेत्रों में बोली जाती है? मेवाती बोली तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था कि अलवर भरतपुर में ये मेवाती बोली बोली जाती है, ठीक है। लालदासी संप्रदाय और चरणदासी संप्रदाय ये भी यहीं से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अलवर भरतपुर। आगे देखिए दस नंबर प्रश्न, हाड़ौती बोली राजस्थान के किस भाग में बोली जाती है? हाड़ौती बोली राजस्थान के किस भाग में बोली जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दक्षिणी पूर्वी भाग में, दक्षिणी पूर्वी भाग में। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दक्षिणी पूर्वी भाग में। आगे देखिए दोस्तों, इसमें ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा क्षेत्र ढूंढानी के लिए जाना जाता है? तो कौन सा क्षेत्र है वो ढूंढानी के लिए जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जयपुर टोंक। जयपुर टोंक ये दोस्तों ढूंढानी भाषा के लिए जानी जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, पश्चिमी राजस्थान की प्रधान बोली है, पश्चिमी राजस्थान की प्रधान बोली है तो वो कौन सी है? तो वो है मारवाड़ी, ठीक है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा मारवाड़ी। आगे देखिए, इसमें आईने अकबरी का ढूंढानी भाषा में अनुवाद किसने किया? आईने आईने अकबरी का ढूंढानी भाषा में अनुवाद किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है किसने किया? तो दोस्तों ये गुमानी राम कायस्थ ने, गुमानी राम कायस्थ ने आईने अकबरी का ढूंढानी भाषा में अनुवाद किया था, याद रखना है आपको, ठीक है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर गुमानी राम कायस्थ। देखिए, राजस्थानी शोध संस्थान चौपासनी में अब्बुल फजल कृत, यानी कि अब्बुल फजल द्वारा लिखित आईने अकबरी के राजस्थानी अनुवाद की हुई पांडुलिपि सुरक्षित है, ठीक है, अभी भी है ये सुरक्षित है। सत्रह सौ पचानवे ईस्वी में दोस्तों दुर्लभ पांडुलिपि का अध्ययन करने पर ज्ञात होता है कि जयपुर नरेश सवाई प्रताप सिंह के आदेश से गुमानीराम कायस्थ ने ग्रंथ का अनुवाद राजस्थानी में किया था, ठीक है। तो ये आपको इसमें याद रखना है। तो गुमानीराम कायस्थ राइट आंसर। आगे देखिए चौदह नंबर का प्रश्न है, कवि जोधराज की रचना हमीर रासो किस बोली में है? तो कवि कवि जोधराज की रचना हमीर रासो किस बोली में है? तो ये दोस्तों अहिरवाटी में है। किस में है? अहिरवाटी में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों इसमें? अहिरवाटी।
ठीक है, क्या हो जाएगा? अहीरवाटी। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अहीरवाटी। देखिए, अहीर जाति के क्षेत्र में बोले जाने के कारण इसे हीरवाटी या हीरवाल भी कहा जाता है। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो इसका right answer A number option. पंद्रह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित राजस्थानी बोलियों में से किस पर गुजराती का मजबूत प्रभाव है? तो गुजराती का मजबूत प्रभाव है वो किस पर है? तो वो है दोस्तों वागड़ी पर। क्यों वागड़ी पर मजबूत प्रभाव है? क्योंकि जो वागड़ी बोली है ये डूंगरपुर बांसवाड़ा में बोली जाती है और वहाँ पर दोस्तों आप सभी को पता है कि गुजरात टच में होता है। गुजरात टच में होता है तो गुजरात की बोली का मजबूत प्रभाव पड़ता है। तो इसमें the number option सही उत्तर। नेक्स्ट है सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान की वह बोली कौन सी है जिसे ग्रियर्सन ने भीली बोली कहा है एवं इसमें च और छ का उच्चारण स से किया जाता है एवं था के स्थान पर हथों का प्रयोग किया जाता है, वो बोली कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें वागड़ी बोली। कौन सी? वागड़ी बोली। ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए डूंगरपुर बांसवाड़ा के क्षेत्रों का प्राचीन नाम वागड़ था, ठीक है, और वहाँ की भाषा है वो वागड़ी कहलाई थी, ठीक है, जिस पर गुजराती का प्रभाव अधिक पड़ता है। डॉक्टर ग्रियर्सन ने, यानी कि जॉर्ज अब्राहिम ग्रियर्सन ने इसे भीली कहते, इसे भीली कहा है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ब नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वागड़ी बोली राजस्थान के किस भाग में बोली जाती है? तो वागड़ी बोली राजस्थान के किस भाग में बोली जाती है? तो ये दक्षिणी पश्चिमी भाग में बोली जाती है। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, दक्षिणी पश्चिमी में, ठीक है। आगे देखिए, इसमें अहीरवाटी और मेवाती बोलियां निम्न में से किस वर्गीकरण में आती है? तो कौन से वर्गीकरण में आती है? तो दोस्तों उत्तरी पूर्वी राजस्थानी में, उत्तरी पूर्वी राजस्थानी में ब नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए अलवर जिले के बहरोड और मुंडावर में कौन सी बोली बोली जाती है? तो कौन सी बोली बोली जाती है? तो वो है दोस्तों अहिरवाटी बोली बोली जाती है। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अहिरवाटी। आगे देखिए, किस भाषा से राजस्थानी का उद्भव हुआ है? तो कौन सी भाषा से राजस्थानी का उद्भव हुआ है? तो वो है शौरसेनी अपभ्रंश। शौरसेनी अपभ्रंश, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, शौरसेनी अपभ्रंश, ठीक है। आगे देखिए, इसमें 21 नंबर प्रश्न है, वागड़ क्षेत्र की बोली के लिए ग्रियर्सन ने क्या शब्द प्रयुक्त किया? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों क्या शब्द प्रयोग में लिया था, तो भीली, क्या शब्द प्रयोग में लिया था? तो वो है भीली, ठीक है। तो इसमें ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भीली। आगे देखिए, निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी ढूंढानी की उपबोली नहीं है? तो ढूंढानी की उपबोली है वो कौन सी नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें अहिरवाटी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये ढूंढानी की उपबोली नहीं है अहिरवाटी। कौन कौन सी है? तो तोरावाटी, राजावाटी, नागरचोल, चौरासी, हाड़ौती, खेराड़ी, ये ढूंढानी की उपबोलियां हैं, लेकिन अहिरवाटी नहीं है। तो इस प्रश्न का right answer A number option. Next, Rajasthani भाषा के छंदों के आधार पर रचित पिंगल शिरोमणि ग्रंथ के रचयिता हैं। तो पिंगल शिरोमणि ग्रंथ के रचयिता हैं वो कौन है? तो वो है दोस्तों इसमें कुशल लाभ। कौन थे? कुशल लाभ। The number option बिल्कुल सही उत्तर। चौबीस नंबर प्रश्न है, ढूंढानी बोली के प्रचलित विविध रूपों में निम्न में से कौन सा सही नहीं है? ढूंढानी बोली के प्रचलित विविध रूपों में निम्न में से कौन सा सही नहीं है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इसमें कौन सा सही नहीं है, तो वो है खेराड़ी, ठीक है। देखिए विविध रूपों में यहाँ पे जो खेराड़ी भाषा है ये प्रचलित नहीं है, ठीक है। ये दोस्तों ये तो मैं सही जो खेराड़ी है, ठीक है, ये ढूंढानी की उपबोली तो है लेकिन ये विविध रूपों में प्रचलित नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो इसमें द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए इसमें पच्चीस नंबर प्रश्न है, मालवा प्रदेश के राजपूतों में प्रचलित मारवाड़ी और मालवी के सम्मिश्रण से उत्पन्न बोली का नाम क्या है? मालवा प्रदेश में मालवा प्रदेश के राजपूतों में प्रचलित मारवाड़ी और मालवी के सम्मिश्रण से उत्पन्न बोली का नाम क्या है? तो उस बोली का नाम है दोस्तों रागड़ी। कौन सी है? रागड़ी। तो इसमें ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, रागड़ी, ठीक है। <coughs> देखिए निमाड़ी और रागड़ी ये मालवी की उपबोली है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो रागड़ी इस प्रश्न का राइट आंसर। आगे देखिए, निम्न में से कौन विद्वान है जो राजस्थानी भाषा बोलियों से संबंधित कार्य के लिए नहीं जाने जाते? निम्न में से कौन राजस्थानी सॉरी कौन विद्वान है जो राजस्थानी भाषा बोलियों से संबंधित कार्य के लिए नहीं जाने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नोम चोमस्की। नोम चोमस्की ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी के तीन हैं वो इसमें सही है, हीरालाल शास्त्री, मोतीलाल मनोरी मेनारिया और जॉर्ज अब्राहिम ग्रियर्सन, ये राजस्थान की भाषा बोलियों से संबंधित विद्वान हैं। लेकिन यहाँ पे नोम चोमस्की है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये इससे संबंधित नहीं है।
सत्ताईस नंबर प्रश्न है, निम्न में से बेमेल विकल्प चुनिए। तो दोस्तों बेमेल विकल्प इसमें देखिए ढूंढानी, वागड़ी, मेवाड़ी और मारवाड़ी। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ढूंढानी, ढूंढानी है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ढूंढानी पूर्वी राजस्थान को छोड़कर बाकी सभी है वो पश्चिमी राजस्थानी की प्रतिनिधि बोलियां हैं। ठीक है, ये है पूर्वी राजस्थान की, बाकी तीनों है ये दोस्तों पश्चिमी राजस्थान की है। तो अपना राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, राजस्थान की पहली औपचारिक व्याकरण लिखी गई किसके द्वारा? तो पहली औपचारिक व्याकरण लिखी गई किसके द्वारा लिखी गई? तो ये लिखी गई दोस्तों हेमचंद्र सूरी के द्वारा, हेमचंद्र सूरी के द्वारा। तो the number option सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है उनतीस नंबर प्रश्न है, संत चरणदास का साहित्य किस बोली में मिलता है? तो कौन सी बोली में मिलता है? तो मैंने आपको बताया था लालदास संप्रदाय और चरणदासी संप्रदाय ये कौन से साहित्य में है? तो ये मेवाती साहित्य में। तो राइट आंसर छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बागड़ी बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है? तो यहाँ पे बागड़ी बोली है ये कौन से क्षेत्र में बोली जाती है? तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा में, डूंगरपुर और बांसवाड़ा में बागड़ी बोली बोली जाती है। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बागड़ी बोली डूंगरपुर और बांसवाड़ा में। आगे देखिए इकतीस नंबर प्रश्न है, डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है? तो डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में कौन सी बोली? तो वो है दोस्तों वागड़ी बोली। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। और जॉर्ज अब्राहिम ग्रियर्सन ने इसी भाषा को बीली भाषा कहा है। नेक्स्ट है, कवि सूर्यमल मिश्रण ने अपनी पुस्तक वीर सतसई किस भाषा में लिखी है? तो वीर सतसई है ये डिंगल भाषा में लिखी है। कौन से भाषा में? डिंगल भाषा में। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर डिंगल भाषा में। आगे देखिए, सुमेलित कीजिए, एक तरफ बोली है दूसरी तरफ जिला है, एक तरफ बोली है दूसरी तरफ जिला है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों जगरोती बोली है, ये कौन से जिले में बोली जाती है? तो ये करौली जिले में बोली जाती है जगरोती बोली। और दाटी, धाटी बोली है ये दोस्तों बाड़मेर जिले में बोली जाती है। नागरचोल है ये टोंक जिले में बोली जाती है। और धावड़ी है ये उदयपुर जिले में बोली जाती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार तीन दो एक, चार तीन दो एक इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस बोली पर मालवी का शक्तिशाली प्रभाव है? तो कौन सी बोली पर मालवी का शक्तिशाली प्रभाव है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है ढूंढानी। ठीक है, तो इसमें छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मालवी भाषा है, ये मैंने आपको बताया, मालवी है, ये मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र की भाषा है और यह है मारवाड़ी प्लस ढूंढानी दोनों का मिश्रण है। ठीक है, सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, बोली जिसमें सुंदरदास यानी कि दादू पंथ का साहित्य प्राप्त होता है, तो वह है बोली कौन सी है? तो वो है ढूंढानी। कौन सी है? ढूंढानी। तो अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें, वो है the number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए, जयपुर, टोंक, लावा, किशनगढ़, अजमेर, मेरवाड़ा का पूर्वी क्षेत्र में ढूंढानी भाषा बोली जाती है। और दोस्तों दादू जी व उनके शिष्य की रचनाएं हैं ढूंढानी भाषा में, भाषा में। The number option सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थान की किस बोली पर मराठी भाषा का प्रभाव है? तो मराठी भाषा का प्रभाव है वो दोस्तों कौन सी बोली पर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मालवी का। तो इसमें बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थान के निम्न में से किस जिले में मेवाती भाषा बोली जाती है? तो मेवाती भाषा आप सभी को पता है, मेवात क्षेत्र है वो अलवर। तो इसका राइट आंसर छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें अड़तीस नंबर प्रश्न, महाराणा कुंभा द्वारा रचित चार नाटकों में कीर्ति स्तंभ के अनुसार किस भाषा का प्रयोग किया गया है? तो कीर्ति स्तंभ के अनुसार किस भाषा का प्रयोग किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह है इसमें मेवाड़ी भाषा का। तो इसमें ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। उनचालीस नंबर प्रश्न है, पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्व भाग में प्रथम बोली है। पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्व भाग में भाग की प्रथम बोली है तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें ढूंढानी। तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा ढूंढानी। आगे देखिए, निमाड़ी एवं रागड़ी किस बोली की विशेषता है? निमाड़ी एवं रागड़ी किस बोली की विशेषता है? तो वो है दोस्तों इसमें मालवी की। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें इकतालीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान शैली का उद्गम कौन सी शैली से माना जाता है? तो राजस्थान शैली का उद्गम है वो दोस्तों अपभ्रंश शैली से माना जाता है। किससे? अपभ्रंश शैली से। The number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थानी शैली का उद्गम का काल है। तो राजस्थान राजस्थानी शैली का उद्गम का काल है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें मुगल काल। ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थानी भाषा का उत्पत्ति काल है। तो राजस्थानी भाषा का उत्पत्ति काल है वो कौन सा है? तो वो है बारहवीं शताब्दी का अंतिम चरण। बारहवीं शताब्दी का अंतिम चरण ये राजस्थानी भाषा का उत्पत्ति काल है। ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जयपुर शेखावाटी के अतिरिक्त टोंक तथा अजमेर के कुछ क्षेत्रों में किस भाषा का प्रचलन है? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था, जयपुर, टोंक, लावा, किशनगढ़, अजमेर, मेरवाड़ा का पूरी क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र है, ठीक है। तो ये ढूंढानी भाषा प्रचलित है इसमें, ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बूंदी, कोटा तथा उदयपुर के पूर्वी भाग में किस भाषा का प्रचलन है? बूंदी, कोटा तथा उदयपुर के पूर्वी भाग में किस भाषा का प्रचलन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है हाड़ौती भाषा का। कौन सी भाषा का? हाड़ौती भाषा का। और हाड़ौती के अंदर कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ी आते, तो यहाँ पे छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस स्थान पर ढूंढानी बोली नहीं बोली जाती है? तो यहाँ पे देखिए किशनगढ़ में भी मैंने आपको बताया था, जयपुर, टोंक, लावा, किशनगढ़, अजमेर, मेरवाड़ा का पूर्वी क्षेत्र। तो यहाँ पे किशनगढ़ भी है, जयपुर का अधिकांश भाग भी है, टोंक भी है, तो सीकर इसका राइट आंसर हो जाएगा, छह नंबर सॉरी ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की बोली मेवाती है? तो कौन से क्षेत्र की बोली है वो मेवाती है? तो वो है देखिए अलवर, भरतपुर, धौलपुर, ये सभी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, ये सभी हैं, ये मेवाती की बोली है, ठीक है, मेवाती बोली है वो यहाँ पर बोली जाती है अलवर, भरतपुर, धौलपुर में। आगे देखिए, राजस्थान की किस बोली पर मराठी भाषा का भी कुछ प्रभाव है? तो राजस्थान की किस बोली पर भी मराठी भाषा का प्रभाव है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो है इसमें देखिए वो है मालवी। तो इसमें द नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मालवी, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें 49 नंबर प्रश्न है, राजस्थान की किस बोली को जयपुरी या झाड़शाही कहा जाता है? तो कौन सी बोली को जयपुरी या झाड़शाही कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें ढूंढानी भाषा को दोस्तों जयपुरी या झाड़शाही कहा जाता है, क्योंकि जयपुर में कौन से सिक्के चलते थे? तो झाड़शाही सिक्के चलते थे, ठीक है। तो सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर। पचास नंबर प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो की साहित्य शैली में लिखा गया है। तो कौन सी साहित्य शैली में लिखा गया है पृथ्वीराज रासो की साहित्य? तो वो है दोस्तों पिंगल भाषा में। तो इसका right answer A number option सही उत्तर। नेक्स्ट है इक्यावन नंबर प्रश्न है, संत दादू एवं उनके शिष्यों की रचनाएं किस भाषा में है? संत दादू एवं उनके शिष्यों की रचनाएं किस भाषा में है? तो ये दोस्तों ढूंढानी भाषा में है। कौन सी भाषा में? ढूंढानी भाषा में। ब नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा ढूंढानी भाषा। आगे देखिए, मेवाड़ी, हाड़ौती व ढूंढानी का मिश्रित रूप है। मेवाड़ी, हाड़ौती व ढूंढानी का मिश्रित रूप है तो वो है दोस्तों खेराड़ी का। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर खेराड़ी, ठीक है। आगे देखिए, चारण शैली को किस नाम से जाना जाता है? तो चारण शैली को डिंगल के नाम से जाना जाता है। ब नंबर ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए, कवि सूर्यमल मिश्रण की रचनाएं किस भाषा में है? तो कवि सूर्यमल मिश्रण की रचनाएं हैं वो दोस्तों हाड़ौती भाषा में है। किस भाषा में है? हाड़ौती भाषा में। तो इसका the sorry A number का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ये देखिए मैंने अभी आपको बताया था कि लालदासी व चारणदासी, लालदासी व चरणदासी संप्रदायों का साहित्य किस भाषा में रचा गया? तो वो है दोस्तों इसमें मेवाती भाषा में। कौन सी भाषा में? मेवाती भाषा में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इसमें ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट छप्पन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए पश्चिमी हिंदी और राजस्थानी के मध्य सेतु का कार्य करती है, तो वो कौन सी भाषा करती है? पश्चिमी हिंदी और राजस्थानी के मध्य सेतु का कार्य करती है तो वो दोस्तों मेवाती भाषा करती है। ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सत्तावन नंबर प्रश्न है, पश्चिमी राजस्थानी का साहित्यिक रूप है। पश्चिमी राजस्थानी का साहित्यिक रूप है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों डिंगल। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा डिंगल। नेक्स्ट है, पूर्वी राजस्थानी का साहित्यिक रूप है, तो पूर्वी राजस्थानी का साहित्यिक रूप है वो कौन सा है? तो वो है पिंगल। ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पिंगल। आगे देखिए, पूर्वी राजस्थानी की प्रमुख बोलियां हैं, तो पूर्वी राजस्थानी की प्रमुख बोलियां हैं तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें ढूंढानी और हाड़ौती। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ढूंढानी और हाड़ौती। आगे देखिए, मारवाड़ी, मेवाड़ी, बागड़ी राजस्थानी के किस क्षेत्र की प्रमुख बोलियां हैं? मारवाड़ी, मेवाड़ी, बागड़ी राजस्थानी के किस क्षेत्र की प्रमुख बोलियां हैं? तो ये है दोस्तों कौन से क्षेत्र की? तो ये पश्चिमी राजस्थान की है। ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको जो राजस्थान की प्रमुख बोलियों से संबंधित आज आपको साठ प्रश्न है वो मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं और अपने पच्चीस टॉपिक हैं राजस्थान जीके के वो कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने उन प्रश्नों को नहीं देखा है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन, इस नाम से दोस्तों वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके सारे के सारे प्रश्न हैं वो जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।